नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिदी सरीवास तब अक्सर देखा जाता है कि आर्थिक संकट आने की वज़े से हमेशा इंसान अपने होस में नहीं रहता है हमेशा वह अपने होस को खो देता है और अपनी आर्थिक समस्या को और भी जादा बड़ा वदे देता है वह यह नहीं सोचता है कि आर्थिक समस्या से कैसे लड़ा जाए वह जैसे ही आर्थिक समस्या उसके सामने खड़ी हो जाती है तो वह अपने होस को खो कर अपनी चीजों को इधर उधर रखना शुरू कर देता है उसे कुछ याद नहीं रहता उसकी यादास कमजोर होने रग जाती है जिसकी वज़ा से अपने जीवन साती या फिर अपने घर पे महमपरों के उपर निकाल देता है या फिर यदि वह साधी शुदा है और उसके बच्चे हैं तो उस बच्चों पर भी वह अपना गुस्ता निकाल देता है तो ऐसा आपको नहीं करना चाहिए यदि आपके उपर आर्थी समस्याइं आ जाती हैं या फिर आर्थी समस्याओं की वज़े से आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है और आपके नोकरी नहीं लगपा रही है तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप और भी ज़्यादा मेहनत करें और महनत करते रहें ताकि आपके जिद्गी में वह महनत कभी तो रंग लाएगी यदि आप चाहते हैं कि आपके आर्थी समस्या जल्दी ही खतम हो जाएं और आपके आर्थी समस्या होने से आपके जीवन पर कोई परभाव ना पड़े और आपके धन पर भी कोई नुकसान न हो तो उसके लिए जरूरी है कि आप तीजोरी में मातालक्ष्मी का यंद्र जरूर रखें यदि आप मातालक्ष्मी का यंद्र लाल कपड़े के अंदर रोली तिलक से लगा कर और उस पर चावल रखते हैं तो ऐसा करने से आपके जो भी इक्षाय हैं वे जल्दी पूर्टी हो जाती है और मातालक्ष्मी की किपा होने से आपके तीजोरी कभी खाली नहीं रहती है हो सके तो आप सुकरवार के दिन सुबह या शाम को आप एक समय पर दीपक जरूर चलाएए वो भी तीजोरी के पास ही जलाएं और तीजोरी की पास जलाने के बाद थोड़ दे तीजोरी खुली छोड़ दे जिससे कि आपके जो भी लक्ष्मी है वे और भी जादा बढ़ जाए कोशिश ये रखें कि जब तक दीपक जल रहा है तब तक आप महीं रहें ताकि उससे कोई भी नुक्सान ना हो और उसके साथ साथ ये भी धियान रखें आप स्वास्तिक ज़रूर बनाए जब भी आप लोकर में पैसे रख रहे हैं तो उससे पहरे अपनी तीजोरी पर स्वास्तिक का चीन बनाए और तीजोरी के अंदर लाल कलर का कपड़ा बिछाना बिल्कुल ना भूले क्योंकि लाल कलर का कपड़ा मातालक्षमी का ज़्यादा चहेता भी होता है यदि आप चाहते हैं कि आपके तीजोरी कभी पैसों से खाली ना रहे और आपके आर्थिक समस्यां जल्दी ही खतम हो जाए तो लार गलर के कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके बाद यदि वह चीजे सूख जाए चावल आप रोज रोज बदलते हैं और चावल जो एक दिन के पहले के हैं वह चावल जल्द में प्रवाइद कर दीजिए ऐसा करने से आपके सारे काम जो भी आपके विगड़े हुए कारे हैं वह जल्दी ही पूरे हो जाएंगे तो यह है माता लक्षमी के यंतर के फायदे मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें जब तक के लिए मैं अपनी तिसरी बास तब आप से इजाज़त लेती हूँ